2024 लोग सभा चुनाव में अब एक साल से भी कम समय बचे हैं वैसे तो यह चुनाव देश भर में होगा लेकिन इसकी सबसे ज़्यादा सुख बुगाहत बिहार में दिख रही है बिहार के नेता या पाटियां अपनी अपनी राजनितिक गोटियां सेट करने में जुड़ गई है हर सीट के लिए समिकरण समझने की कवायत की जा रही है इसी में कुछ खबरे या कयास सारुजनिक हो रही है इसी कड़ी में बिहार के बकसर लोगसभा सीट को लेकर एक नई खबर आई है कि बक्सर लोकसभा सीट से अंडीये के संभावित उमिद्वार मनतिवार होंगे और यह दिन्यकिति वा बङश्वर बाबा जब बिहार आये थे तब भी मनोस्तिवारी बिहार में ही थे और उनकी खासी सक्रियता रही थी मनोस्तिवारी का ज्यादातर समय बिहार में बीत रहा है हलाकि बिते दिनों जब मनोस्तिवारी से दो हजार चौबिस में दिल्ली छोड बकसर से चुनाव लड़ने को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने खारिज कर दिया मनोस्तिवारी ने कहा कि अब तो सोचना ही नहीं है जीवन में तो अब दिल्ली ही है बकसर से नहीं सिर्फ दिल्ली से ही चुनाव लड़ना है हलाकि BJP आला कमान चाहती है कि मनोस्तिवारी बिहार के किसी सवन बहुल सीट से चुनाओ लड़े इसके लिए बकसर लोगसभा की सीट मुफीत साबित होती है यह भी कहा जा रहा है कि अगर चिराग पासवान की लोजपा NDA में सामिल नहीं होती है तो यह संभव है कि बकसर से लोजपा अपनी दावेदारी ठोक दे लोजपा के उम्मिद्वार के तोड़ पर फुलास पांडे प्रबल दावेदार माने जा रहे है फुलास पांडे ना सिर बकसर और भोजपूर इलाके के बाहु बली है बलकि अकूद दौलत और सियासत में भी गजब की पैट है फुलास पांडे पीरो के जदियू विधायक रहे नरेंद्र पांडे और सुनील पांडे के भाई है सुनील पांडे की छवी भी बाहु बली की ही है जदियू की टिकट नहीं मिलने पर वे भी लोजपा से जुड़ गए थे फुलास खुद बिहार विधान परिशत के सदस से रह चुके हैं दोनों भाई मूलता रोहतास जिले के रहने वाले हैं लेकिन इनका कारे छेत्र भोजपूर जिले के पीरो तरारी छेत्र में अधिक रहा है फुलास बक्सर जिले की राजनिती में अधिक सक्रिय रहते हैं जबकि सुनील पांडे भोजपूर जिले की राजनिती में दिखते हैं 2020 के विधान सभा चुनाओं में फुलास ने बक्सर जिले की ब्रह्मपुर सीट से बता और लोजपा प्रत्यासी चुनाओ लड़ा था। इस सीट से राजत के संभुन आथ्यादों को जीत मिली थी। एंडिये में एस सीट मुके सहनी की विकास सील इंसान पाटी को दे दी गई थी। कुछ साल पहले एनाईये ने हुलास पांडे के कई ठिकानों पर छापे मारे थे। 45 लाग कैस और डेर कीलो सोने की बरामदगी हुई थी। लेकिन बक्सर लोगसभा सीट को लेकर ये दो बड़े नाम चर्चा में आ गये हैं। यह सीट परंपरागत तोर पर ब्रामद बहुल मानी जाती है। इसके पीछे तर्क यह है कि बक्सर लोगसभा छेत्र 1957 में अपने अस्तितों में आया था। तब से 15 बार हुए चुनाव में 10 ब्रामद उमिद्वारों की जीत हुई है। इसमें एक बार अस्वनी चौवबे, चार बार लाल मुनी चौवबे, दो बार केके तिवारी, एक बार रामान तिवारी और दो बार अनन्थ प्रसाथ सर्मा जीते हैं। ब्राम्मन कैंडिडेट चार बार दूसरे नमबर पर रहे हैं वहीं इस सीट से तीन बार राजपुत कैंडिडेट का कबजा रहा है कर दूसरे नमबर चार बार रहे हैं वहीं इस पजय को पर रहे हैं वहीं कर बार दूसरे तीन